प्रशकार दोस्तो आई होप आप सभी बहुत अच्छी होगे दोस्तो आज हम बात करने जा रहे है कोर सतोषी के बारे में और आज की वीडियो के अंदर आप सभी को बहुत सारे लिटफली बहुत सारे good news मिलने वाली है कोर माइनिंग को लिखे और दोस्तो आप सभी को बता करेगा वो कैसे लेनी है और कैसे आपको मिलेगा उसके साथ साथ इसकी जो मैनेंट लॉंचिंग है वो कब होगी और मार्किट में आप सभी लोग सुनते होगे कि कॉर का जो प्राइज है वो एक एथिरियम के बराबर होने वाला है तो दोस्तों इतना जो चीज़े चल रही है मार्किट के अंदर इसमें कितनी सचाई है कितनी जूट है सारे चीज़े आज की वीडियो के अंदर आपको पता चलने वाला है तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंफोर्मेटिव होने वाला है आप सभी के लिए जो भी पाइनियर्स हो जो भी इन्वेस्टर्स हो कोड mining के लिए जो शुरू कर चुके हो और जो शुरू करना चाहते हो उनके लिए भी important है तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेके एंग तक देखना और एक मेरी छोटी सी request है अगर आप हमारे इस channel पे new है तो please subscribe करके notification bell को all पे जरूर प्रेस कर दें चलिए दोस्तों start करते हैं सबसे पहले मैं एक पर refresh कर लेता हूँ and यहाँ पे कुछ updates पहले clear करते हैं फिर उसके बाद हम चलेंगे पहले किस तरीके सब income करोगे फिर manage को clear करेंगे फिर pricing को करेंगे फिर exchanges को भी clear करेंगे मोटा मोटे सब कुछ आपको यहाँ पर clear हो जाएगा तो यहाँ पर इंपॉर्डेंट जी बताई जारी है the core community is not that build on patience the most importantly togetherness which is ever acknowledgement by code organization तो यहाँ पर साफ साफ चीज़े clear की जारी जो community है वह बहुत जादा next level की building की गई है जिसमें की यहाँ पर patience वगरा की most important चीज़े बताई जारी है कहने का मतलब यह है कि आपने देखा होगा कुछ साल के अंदरी सिर्फ 11-10 साल के अंदरी core mining इतनी जादा आगे निकल चुकी है जैसे कि आप सभी को पता होगा इसकी fan following की बात करें या इसकी growth की बात करें ओके और यहाँ पर एक सबसे important चीज़ आई है manant launching को लेके there could be shocking core manant launch announced before the end of 2022 what do you think तो यहाँ पर एक proper poll डाला गया है जिसमें पूछा गया है क्या 2022 से पहले क्या इसकी launching की जाएगी तो दोस्तों आपका क्या मानना है कि 2022 से पहले इसकी launching की जाएगी और 2022 खतम होने में सिर्फ 3 से 4 दिन बाकी है और आज की वीडियो के अंदर आपको ये भी clear करेंगे कि ये launching का क्या dates होने वाली है यहाँ पर चलते हैं थोड़ा और नीचे और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर बहुत सारी चीजों के बारे में बात की जा रही है जैसे मैं आप सभी को बता दूँ यहाँ पर एक्साइटिंग तो कोड डायो अनॉंस्मेंट वह सबसे इंपोर्टेंट चीज आप यहाँ पर किलिर कर ले और यहाँ पर देखे साफ साफ लिखा है प्लीज अव्रीवन बी गाइड कोड डायो इस नॉट सटोशी एंद सटोशी इस नॉट रायो तो कोड डायो जो है चीज़ें आपको प्रॉपर नॉलेज भी होने चाहिए ऐसा क्रिप्टो मार्केट के अंदर जिससे कि आपकी जो इंकम है वह बहुत ज़्यदा बढ़ जाएगी कोड डायो देमसेल्फ ट्वीटर अबाउट इस दाट सटोशी एप इस पार्डनर ऑफ नॉट अट डॉर्मन ऑफ दिस कोड प्रोजेक्ट वह सिर्फ पार्डनर है ठीक है और एंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज दी मैनेंट गोस लाइफ तोड़े सटोशी एप तो यहां पे कोशनिंग की जारे जैसे ही मैनेंट को लाइफ के जाएगा कि आप सेल कर दोगे कोड इस जस लाइक क्रिप्टो कॉइन सिम्पल सी बात है कोर जो है सतोशी जो है एक ऐसा कोईन होने वाला है सिंपल गाएक स्पैसिविक प्राइज आएगा और जो इसकी लिस्टिंग होगी वो बड़े-बड़े एक्चेंजेस पर होने के चांसे हैं जैसे बाइनेंस यूबी ग्लोबल एल बैंक कोईन बेस एंड जो तुम चाहते हो और जो बहुत सारे अभी आ रही है ठीक है जो की प्रूवेन है जो की फ्रॉड वाली नहीं है जो और गैनिक है रियल है ठीक है तो इन सबी चीजों पर डिपैंड करता है और यह सारी चीजें बताती है तो यह उन्गुड कोईगा उने वाला है वह बहुत ज्यादा एक्सपैंसीव हो जाएगा future में future में expensive होने का मतलब यह है जैसे ही मैंनेट को launch किया जाएगा उसके बाद उसका price एक अच्छा price बन जाएगा अच्छा price का मतलब है कि एक decent price जो की ethereum के आसपास होने के chances है ठीक है और उसके साथ साथ एक और चीज के लिए की जाए बात की जाए कि air drops के क्या benefits रहेंगे तो air drops के benefit आपके साथ यह रहेंगे कि आपको अगर air drops के join करते हो तो आपको free में coins मिल जाते हैं जिससे कि सबसे और important updates की तरफ जो आप सभी के लिए बहुत जादा important है जिस चीज के लिए आप wait कर रहेते और वह है मैं आपको clear करता हूं किस तरीके से आपकी जो income है वो बढ़ेगी समझ रहे हो आपकी जो income है वो किस तरीके से बढ़ेगी वो भी as a core mining के साथ तो उन सभी चीजों को अभी हम यहाँ पर clear करते हैं और दोस्तों अभी एक छोटी सी request है अभी तक आप वीडियो पर बने हुए हो तो प्लीज वीडियो को guys like ज़रूर करना ओके और यहाँ पर हम बात करने जा रहे है passive income के बारे में और guys passive income मैं बता तो जिनको नहीं पता passive income यह होती है जिसमें कि ह provide passive income तो यहाँ पर हम आपको दिखाते passive income में कैसे प्रोवाइड गरेगा इसकी technology किया है if you won't be able to long the core DIO manage goes live जैसे ही core DIO manage life होगा the environment is favorable and the community is spread with audits behind us NFT projects selling out pre-sale and test that mining finish तो यहाँ पर सबसे important चीज़ बताई जारी है core DIO जो है एक बहुत जादा बड़ी community है जैसा आप सभी को बता है और उसके साथ जैसे ही वो launch होता है जैसे ही minute live आएगा उसके बाद NFTs होंगी वो बिखना शुरू हो जाएगी और आप सभी को मैं बता दू NFTs करोडों बिखती है गाइस करोडों लाख हो तो उसके लिए पेंटिंग एक ही है और यही original है तो ऐसे ही social media की बात करो या internet की बात करो वो NFT ऐसी होती है जो social media पे एक ही है उसका copyright सिर्फ आपके पास होगा उसी copyright के पैसे मिलते हैं और वही चीज़ पे अभी NFTs के लिए ही code DIO काम कर रहा है और यह सबसे best चीज़ है और इसके proof आपको द quickly go through how owning and staking core tokens can provide passive revenue after the merchant is live the distinctions downlines of options coming to simple core token stakers could change the course of passive revenue generation तो यह जो होगा आपकी जो generation को बिल्कुली change करने वाला है क्योंकि देखो आज की टाइम में सबी लोग चाते है कि हमारा पैसा ना कम टाइम के अंदर double triple जितना हो जाए हो जाए और उसके साथ बहुत सारे लोग यह भी च पैसा लगा दें उसकी टाइम लगा दें कुछ भी लगा दें उसके बाद हमारे पास पैसा आता रहे तो ठीक है उसके लिए बहुत informative है इसी को passive income बोलते हैं और यही अब जनरेशन बनने वाली है और यहां बताया चाहरे every core token on will be able to stake their individual core on the satoshi app तो यहां पे satoshi app पे core के जो awning होगी वो individually होगी एक होगी in additional to potential receive and modest annual percentage yield APY holders core can profit by staking जो core का profit होगा वो staking के थू होगा ठीक है staking की थू जिसमें yield farming वेगारा चीज़ा आती है ठीक है know how much core users possessive they are still eligible to stake and participate और उस situation में आप सभी eligible रहोगे आपको tension लेने के जरूरत नहीं है और उसके बाद आप easily staking और participate कर सकते हो ठीक है जिससे कि आपकी वहाँ पे generate होते रहें coins वेगारा holders of core may gain by staking using a producer known and delegate proof of stake तो यहाँ पर पियो एसकी बात की जारी है और दोस्तों यह बहुत important चीज़े हैं क्योंकि अगर आपने यह चीज़ समझ ली तो आपकी जो normal as a core mining से income होने वाली है ना जो launching के बाद आप देखते हो कि एक कोर का price one as a ethereum के आसपास होता है देखो वाइज one ethereum के आसपास जाना एक पल के लिए proper possible तो नहीं है बट उसके आधे का भी आधा रहता है तब भी आप अंदाजा लगास्ते हो 25,000 या 50,000 या 50,000 या 10,000 भी होता है तब भी कोई not bad amount आप सोचो एक कोर का price 10,000 हो 5,000 हो ठी चले भी जाता है वो exceptional है इतना जाने के chances properly नहीं है बढ़ चले आता है तो guys आपको क्रोडपती बने से coin रोस्ता बट वो एक limited amount है मतलब कि उसके साथ आपने खरीद लिया बट अगर आप यह चीजे करते हो इस टेकिंग करते हो वह भी कोर के साथ तो आपको validate करते करते future में आपको automatically income आती रहेगी गाई वो तो है उसके साथ हो रहेगा तो यहां पर बताया जा रहे है taking holders to validators combining some of the best ideas for ethereum post-merge users distribute the incentives and rewards generated by validators by delegating these holdings validators determine these takers rewards and are motivated to make it worthwhile तो यहां पर बताया जा रहे है किस तरीके से आप इस चीज में काम कर सकते हो और अपने आपको ऐजा आगे भी बढ़ अपने करते हैं यहां पर लास्ट चीज को गवर करते हैं इन दी connection delegated validators have a large capacity to contribute to consensus दिस रिवाइट इस टेकोस इन दी फूचर वाइल फॉर्द डिमोक्राइटिक गजिंग दी कोर ब्लॉक्चेन ओवरल कॉंचियस मेकनिजम तो यह बेसिकली कॉंसिस मेकनिजम पर वक करता है जो कि प्रॉपर एक ब्लॉक्चेन है as a compensation for transferring their holdings is taking court holders receive distributions of the incentive earned by the validator as a result of their efforts to verify the conscious mechanism तो यहां पर जैसे ही आप transfer करते हो अपनी holdings को तो आपको वहां पर compensation भी मिलेगा ठीक है और उसके साथ साथ it's essentially serves a compensation for landing your core to utilize the support of the change conscious mechanism तो basically अगर आप इस चीज के साथ जोड़ते हो तो आपको future supports भी देखने को मिलेंगे जो कि आप सभी के लिए हित में होंगे और वो सारे चीज़े the core dieo currently operating the testnet mode but the moment for the next action is drawing near with the adaptability and course taking chance the manant update will introduce a new delegated proof of stake positively sorry possibility for users of various price ranges तो यहां पर जितने भी आप users होगे मतलब आपकी जो core का price होगा वो तो सबके लिए same आएगा ठीक है जैसे ही management on होगा सबके लिए same आएगा बस सबसे important चीज़ वहां पर यह रहती है कि हर एक category of as a buyer की बात कर लो या इन पाइनियर्स की बात कर लो उसके price range के बिहाफ पर होगा वो जो होगा passive income ठीक है तो इस टाइप से कुछ काम करने वाला है I hope guys आपको समझ में आया होगा कि चीज़ management launching होगी 2023 January के महिने में ही इसकी possibility है और बाकी की जानकारी के लिए कि management की January में कौन सी date को इसकी launching होगी उसके लिए next video आजाएगी जैसे ही future updates मिलते हैं उनको collect करके आप सभी के सामने सारी चीज़े हम produce करते हैं ठीक है तो सारी चीज़े आपको with proof मिलेंगी I hope आपको समझ में आया होगा कि यह चीज है क्या ठीक है देखो इसमें हवाबाजी वाली बात लिए जो organic चीज़े है मैं वह आपको बता रहा हूँ इस channel पे ठीक है तो guys अगर आपको video एक परसेंट भी अच्छी लगी होगी न दोस्तों तो please guys भाई को support करना एक like ज़रूर कर देना इससे हमे वन्दे मात्रम